बड़ी Eid की बड़ी खुशियाँ, Eid मुबारक Rohi देखने वालों को, जनूबी पंजाब के लोगों को, जहाँ जहाँ Rohi देखा जा रहा है सबको Eid मुबारक, बड़ी Eid की मुबारक। कुर्बानी का दिन है, कुर्बानी का सिलसिला जारी है और अल्लाह पाक को ना तो खून पहुंचता है और ना ही गोश्त पहुंचता है। वो तकवा है जो कुर्बानी के पीछे वो जज्बा है, वो उसका ही अजर है। और जो Eid आप कर रहे हैं, जो मना रहे हैं, जो खुशियाँ आप मना रहे हैं, उसमें जहाँ अपने आसपास आपने लोगों को ज़रूर नज़र में रखना है कि अपने कुर्ब जवार में जहाँ आपने गोश्त पहुँचाना है, जहाँ आपने हिस्सा पहुँचाना है और जहाँ आप देखें कि जिनको मदद की ज़रूरत है और आप उनकी मदद कर सकते हैं तो आपको वहाँ पहुँचना है। ये कुर्बानी का जज्बा है, ये बड़ा जज्बा है। यकीनन कोविड से जो है वो सारी सूरत हाल अभी तक मुतासर है और इस बड़े दिन पे, इस बड़े मौके पे, इस बड़े त्यौहार पे, इस बड़ी Eid पे हम अल्लाह पाक से दुआ गो हैं, हर वक्त दुआ गो हैं कि ये जो कोरोना का सिलसिला है ये ख़त्म हो, इस वबा से जान छूटे और ज़िंदगी जो है वो अपने मामूल के मुताबिक बहाल हो, बच्चे स्कूल जाएं, पार्क्स आबाद हों, खुशियाँ, इवेंट्स, तकरीबात, कि Eid का दिन भी हो और आप गले मिलने से भी जो है वो रुक रहे हों, ना मिल रहे हों, एस ओ पीज़ जो जारी किए, क्योंकि ख़ुद का ख्याल तो आप रख रहे हैं, आपकी ज़िम्मेदारी दूसरों का ख्याल रखना भी है। Eid का हवाले से जो है वो सिलसिला जारी है, हर तरफ खुशबू, रंग, खाने, पकवान, तैयारियां जो हैं वो सिलसिले जारी हैं, जो कुर्बानियां हैं उनका सिलसिला भी जारी है। हमारे साथ जो आज मेहमान हैं वो हाशिर हमारे साथ ब्लॉगर्स हैं, यूथ को जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं। हाशिर कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र।
बिल्कुल
पहले तो सबको Eid मुबारक, आपको भी बहुत बहुत Eid मुबारक हो और अल्लाह करे ये Eid बहुत सी खुशियाँ लाए और ये थोड़ी सी परेशानियाँ चल रही हैं ये ख़त्म हो जाएँ जल्द से जल्द। हाँ।
जी। साथ हमारे साथ नायाब हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं, ब्लॉगर हैं और इन्फ्लुएंसर हैं और न जाने क्या क्या हैं, लेकिन अभी तालीम हासिल कर रही हैं। कैसी हैं आप? आपको Eid मुबारक नायाब।
बिल्कुल ठीक। आपको भी बहुत ज़्यादा Eid मुबारक और सबको देखने वालों को बहुत ज़्यादा Eid मुबारक। और उम्मीद करती हूँ कि ये Eid बहुत बेहतरीन गुजरेगी सबकी और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि ये Eid पिछले साल की तरह तो हम नहीं मना सकते, लेकिन अगले साल हम दोबारा से अच्छे से मना सकते
हाँ, ये बिल्कुल जो Eid गुजर रही है उसको तो साफ ज़ाहिर है हमने उसी तरीके से ही सेलिब्रेशन शायद पिछली ईदों की तरह तो नहीं है, लेकिन बहरहाल लेकिन हम सब Eid पे खुश हैं और अल्लाह ताला ये खुशियाँ जो हैं इनमें मज़ीद इज़ाफ़ा फरमाए।
लेकिन
हमारे साथ आइकन हैं, सिंगर हैं और जनाब यूथ को और सराइकी सिंगिंग में जो है अपना मकाम बना चुके हुए हैं। जहांगीर खान बुनियादी तौर पे ताल्लुक़ तो मुजफ्फरगढ़ से है, लेकिन सिंगिंग पता नहीं कहाँ कहाँ लिए फिरती है। आपको बहुत Eid मुबारक जहांगीर खान, कैसे हैं आप?
मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। खैर मुबारक आपको भी मेरी तरफ से बहुत बहुत Eid मुबारक हो और तमाम दोस्तों को और तमाम मुस्लिम को बहुत ज़्यादा Eid मुबारक हो।
हमारे साथ हमारे चौथे मेहमान हैं अंस मुस्तफ़ा, और कहने को तो ये इस वक्त मुतासरीन कोरोना में शामिल हैं। <laughs> इनकी जो Eid है वो अपने घर वालों के साथ इसलिए मना रहे हैं कि ये बाहर जा नहीं पा रहे, बाहर पढ़ते हैं और जो है ब्लॉगर्स हैं, लिखते हैं, यूथ के लिए इन्फ्लुएंस करते हैं, इंस्टाग्राम को, सोशल मीडिया कल्चर है। आप ठीक हैं, कैसे हैं आप और कैसी Eid गुजर रही है?
अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक, खैर मुबारक। पहले तो आपको भी बहुत बहुत Eid मुबारक हो। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी Eid गुजरी है, जैसे मामूल के मुताबिक होती थी। लेकिन ये है कि कोरोना की वजह से बस हम लोग फैमिली गैदरिंग नहीं कर सकते ज़्यादा। तो ये है कि अल्लाह खैर करे, इंशाअल्लाह अगले साल और अच्छे तरीके से Eid मनाएंगे।
तो आप तो अंश बाहर से यहाँ आए तो स्टक हो गए, और खुशी इस बात की कि Eid घर वालों के साथ मना रहे।
खुशी इस बात की है कि Eid घर वालों के साथ, पहले मीठी Eid हमने घर वालों से दूर मनाई थी, तो उस पर बड़ी उदासी होती है, आपको पता है परदेस में जब होता है बंदा। तो बहरहाल अब हम खुश हैं कि चलो घर वालों के साथ एक अच्छा त्यौहार खुशी से मना सकते हैं।
अच्छा हाशिर, जो है ब्लॉग्स हैं क्या क्या लिखते हो और ये यूथ सारी
हम्म हम्म।
किस तरीके से फॉलो करती है चीज़ों को, क्या पढ़ रही होती है, जो लिखते हो उसका फीडबैक क्या आता है,
ब्लॉग्स बेसिकली ऐसा है कि अ, लिखना लाइफ के बारे में, इसमें डिफरेंट टॉपिक्स हैं, लाइफ हो सकती है, आप फूड के बारे में, हर कोई अपनी नीश में लिख रहा होता है, कुछ लाइफस्टाइल ओवरऑल सब कुछ ब्लॉग्स लिख रहे होते हैं। बेसिकली ऑडियंस जहाँ पर है इस वक्त, ऑडियंस सोशल मीडिया को फॉलो करती है, जिसमें फेसबुक, इंस्टाग्राम आती है, तो वो वहाँ पर अ, पढ़ना चाहती है दूसरों के एक्सपीरियंसेस को, दूसरों के लाइफस्टाइल को और दूसरों के मोटिवेशनल वर्ड्स को। तो वो वो सब कुछ फिर लोग हैं, ब्लॉगर्स हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं जो इस बारे में लिखते हैं और उनके एक बड़ी ऑडियंस जो है स्टडी करती है, उनको उनको पढ़ती है, उनके ब्लॉग ओपिनियंस आते हैं, और उसमें पॉजिटिव ओपिनियंस भी आते हैं, नेगेटिव ओपिनियंस भी आते हैं, क्रिटिसाइज भी होता है, बट हेल्दी क्रिटिसिज्म होता है, वो एक it's it's a positive thing.
ओपिनियन कितनी आती है?
तो ओपिनियंस वहाँ पे सबके चल रहे होते हैं, कमेंट्स में सबके अपने अपने होते हैं, तो उससे सीखने को भी मिलता है और ओवरऑल एक प्रोसेस होता है जिसमें हम भी सीख रहे होते हैं, वो भी लिख रहे होते हैं, वो भी अपने कमेंट्स के थ्रू हमें बहुत सी चीज़ें सिखा रहे होते हैं।
हम्म
तो ये ओपिनियंस सबके आ रहे होते हैं।
ये चलता रहता है सिलसिला।
हाँ बिल्कुल।
अच्छा नयाब, आप भी ब्लॉगर, इन्फ्लुएंसर, अच्छा टिकटॉक वालों से पीछे नहीं रह गए?
टिकटॉक और इंस्टाग्राम, मतलब ब्लॉगर्स का क्या कंपैरिजन, वहाँ पे बहुत टैलेंट है, आई एडमिट के बहुत ज़्यादा टैलेंटेड लोग हैं वहाँ पे जो आगे आ रहे हैं, जिनके अंदर एक्टिंग स्किल्स हैं, वो अपनी एक्टिंग स्किल्स दिखा रहे हैं। तो Instagram is quite different from net और इन्फ्लुएंसिंग उससे थोड़ी सी डिफरेंट है कि आप वहाँ पे शेयर कर रहे होते हैं, वहाँ पे आप लोगों से कम्युनिकेट करते हैं,
लेकिन वो टिकटॉक से देखो, टिकटॉक से तो डायरेक्ट इन्फ्लुएंस आ रहा होता है, आप देख रहे हैं किसी का भी टैलेंट है उसको सारा, तो ये फिर ब्लॉग से आप जब सोशल मीडिया को ही इस्तेमाल कर रहे हो to influence the people to write blogs, तो फिर क्यों नहीं टिकटॉक और इंस्टाग्राम उसको क्यों नहीं फॉलो कर रहे?
टैलेंट आ रहा है। एग्जैक्टली। ji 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 जी। टिकटॉक को फॉलो तो ज़रूर कर रहे हैं, मतलब हर कोई देख रहा होता है टिकटॉक पे मतलब, लेकिन अ, मैंने चूज़ इंस्टाग्राम को इसलिए किया है क्योंकि लोग वहाँ पे पढ़ते हैं और लोग जब आपकी बातों से रिलेट करते हैं और वो कहते हैं कि हाँ एग्जैक्टली आप जो कह रही हो ये हो रहा है हमारे साथ। और मेरी कोशिश होती है कि मतलब कुछ हेल्दी एक्टिविटीज़ मैं करती रहूँ और लोग को अपने साथ इंगेज रखूँ। जैसे फॉर एग्जांपल अगर एक्सरसाइजिंग की तरफ जाती हूँ, मैं हेल्दी वर्कआउट करती हूँ, तो मैं स्टोरीज़ लगाती हूँ और लोगों को लोगों से लोगों के साथ कम्युनिकेट करती हूँ कि आप लोग कर रहे हैं कि नहीं। फिर मैं डे वन से लेके डे थर्टी तक कंपैरिजन करती हूँ कि देखें तब नहीं लोग करते लेकिन अब मेरे साथ साथ शुरू हो रहे हैं। तो अगर मेरा ख्याल है कि अगर आपके साथ कोई एक बंदा भी आपकी बात सुन के उसका कोई फ़ायदा होता है तो वो बहुत अच्छी चीज़ है।
ख्याल कैसे आया?
इंस्टाग्राम की, क्योंकि मुझे मैं ख़ुद बहुत इस चीज़ से इम्प्रेस हुई थी, क्योंकि एक टाइम ऐसा था कि मैं ख़ुद लोगों को देख के उनसे पढ़ के मैं बहुत चीज़ें रिलेट करी थी। तो मतलब I thought why not, मतलब मैं क्यों ना शुरू कर दूँ ये चीज़, और मैं क्यों ना शुरू में मैंने फिर इस तरह शुरू किया कि मैं जो चीज़ें लिखती थी प्रॉब्लम्स के ये चीज़ें होती हैं हर किसी की लाइफ में, ये पार्ट आता है, इस तरह होता है, तो लोग रिलेट करते थे। फिर मैंने सोचा कि ऐसे क्यों नहीं करना चाहिए कि मतलब एक बैड सीन तो सबका होता ही है, तो क्यों ना छोटी छोटी खुशियों को बंदा सेलिब्रेट करे।
अंश, तुम्हारा क्या सीन रहा कि तुम कैसे सारे काम में तुम आ गए कि ये इसी तरीके से जैसे नायाब और हाशिर जो है ना वो influence हो गए तो सारा एक ओवरऑल सीन बन गया।
Basically I am basically I am not an influencer because जब तक मैं खुद इस काबिल नहीं होता कि मैं किसी को इन्फ्लुएंस दे सकूं, तब तक मैं कैसे किसी को इन्फ्लुएंस कर सकता हूँ।
अच्छा ये देखिए, ये ना ये यूथ में सारी जो मतलब अच्छी बात है
हम्म
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
इख्तिलाफ राय होना, मतलब देखें एक पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो अंश का
बिल्कुल
एग्जैक्टली।
जो है जबरदस्त वैसे। अच्छा हाँ जारी रखो।
तो मैं बेसिकली हूँ, I started my Instagram channel, मैंने स्टार्ट इस तरह से लिया था कि uh, मुझे एक शौक़ हुआ था एफ एस सी के दौरान अपने कि मैं गिटार का बहुत क्रेज़ था बचपन से ही। तो एफ एस सी के दौरान मैंने गिटार प्ले करना सीखा और आहिस्ता आहिस्ता मैं म्यूज़िक के अंदर ज़रा इंटरेस्ट लगना शुरू हुआ मुझे। तो इंटरेस्ट हो बढ़ते बढ़ते काफ़ी हद तक बढ़ गया वो। तो फिर मैं ब्लॉगर्स के साथ भी मेरी थोड़ी सी हेलो हाय हुई, सलाम दुआ हुई।
उसके बाद इंटरेक्शन इस तरह से हुआ कि मीटअप्स वगैरह होते थे ब्लॉगर्स के, तो वो मुझे इनवाइट करते थे। हाशिर से मेरा कांटेक्ट हुआ था दो साल पहले, तो हाशिर ने भी बड़ी मुझे सपोर्ट किया है। तो इनके मीटअप्स के ऊपर जाता था मैं, और मीटअप्स के ऊपर फिर मैं जब गैदरिंग होती थी तो गैदरिंग में मैं गिटार,
मतलब गाने वाने का शौक भी जो है ना, वो तो गिटार बजा कैसे लेते हो आज? गिटार फिर अगर ऐसा मौका था तो गिटार हाथ में होना चाहिए था आज तो
नहीं गिटार है हमारे पास, तो इंशाल्लाह शो में आपके साथ कोई सुनाएंगे आपको गाने।
कहते हैं। अच्छा जहांगीर, आप को गाने का शौक और कहाँ एक पसमानदा इलाका मुजफ्फरगढ़, और कैसे सफ़र शुरू किया और कहाँ तक पहुँचे और क्या देख रहे हो कि क्या मंजिल है?
सफ़र तो बहुत मुश्किल था और है। एक्चुअली मैंने स्टार्ट लिया था यूनिवर्सिटी से, लाहौर से। ड्यूरिंग स्टडी मैंने इसको, शौक़ तो था, पुराना ही शौक़ था, और लेकिन वो एक ओपन नहीं हो रहा था उसको, यानी कि आप एक्सपेंड नहीं कर पा रहे थे। तो यूनिवर्सिटी से स्टार्ट लिया, यूनिवर्सिटी में फ्रेंड्स वगैरह ने काफ़ी यानी कि अप्रिशिएट किया, तो वो शौक़ जो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो निकलता गया।
है ना? इबरार ने भी, इबरार उल हक ने भी यूनिवर्सिटी में ही गाना शुरू किया तो सारे ना।
बिल्कुल बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल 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 ऐसे ही है। इबरार इबरार भाई की बात हो रही है तो इबरार भाई जब लाहौर में पहले आए थे, जो अब मेरा घर है वो पहले रेंट होल्डर थे वहाँ पे।
अच्छा चलो देखो फिर वही लेगेसी जो है तुम उसको फिर आगे लेके चलना ना उसके सारा।
जी बिल्कुल, वहाँ पे बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, तो Eid कैसी गुजरी, मतलब कैसे गुजार रहे हैं Eid, क्या खास जो है तैयारियां Eid के लिए की हैं? वो कोई लॉकडाउन से मुतासर तो नहीं हुए? कोई शॉपिंग कर ली थी तुमने ना यार?
नहीं, <laughs> मैं शॉपिंग पे नहीं गई, बिल्कुल भी नहीं गई। लेकिन बस यही है कि ऑनलाइन ऑर्डर कर लिया था, ऑनलाइन ऑर्डर मंगवा लिया था।
आ, जो लोग ऑनलाइन को फॉलो करते हैं तो वो वो, वो ठीक है।
एग्जैक्टली। <laughs> तो मतलब नहीं, एग्जैक्टली मैं
अगर यही कहती ना कि मैं मार्केट गई थी तो ये बात ये बात जो है ना वो
This made me happy.
हाँ।
<laughs>
<laughs>
Future of sales generate नजर नजर आ रही है, सेल्स नजर आ रही
एग्जैक्टली।
नजर आ रही है।
तो इसी तरह छोटी मतलब मीठी Eid का भी यही था कि घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए। लेकिन अब यही होता है ना कि अब लॉकडाउन वाला सीन अगर Eid से पहले हो रहा है तो लोग इस तरह जिसने नहीं भी लेना ना वो जा रहा है कि लॉकडाउन हो जाएगा, मुझे तो ज़रूरत होगी, तो वो एक
अच्छा, गोश्त कहाँ कहाँ बांटने निकले, कोई बांट तकसीम कर रहा है या बस सिर्फ वो Eid वाले दिन भी जो है वो सारा, मतलब आज भी सारा ब्लॉगिंग का सिलसिला चल रहा है?
है। नहीं नहीं नहीं, Eid वाले दिन तो it's it's with family
नहीं नहीं
पक्की बात है ये <laughs> इसमें इसमें
ऐसे बिल्कुल। हाँ नहीं, पिक्चर ज़रूर शेयर होती हैं,
हाँ,
क्या ये मैं वही कह रहा हूँ कि
पिक्चर ज़रूर शेयर होती हैं, Eid आउटफिट्स तो ज़रूर शेयर
तैयारी की फिर पिक्चर्स ऑब्वियसली।
ये तो एक ट्रेंड चल गया कि Eid की आउटफिट तो डेली शेयर होनी ही होनी है, हर day wise
होते शेयर होते हैं। Three days three outfits,
क्या पहना है, look at my shoes and my
क्या पहना है day one के, डे टू के,
brands name
watch and my
day three के।
के साथ।
<laughs> अच्छा
लेकिन मैं तो गोश्त को एंजॉय करने आया हूँ बस।
<laughs> तो ये होता है कि यस, एक Eid आउटफिट की पिक्चर ली, वो सेव करके रख ली, आ, शाम को वो अपलोड करनी है, उससे पहले ये है कि
सही रहने दो यार। आखिर मुकाबला होता है यार कि वो कि इसने क्या पहना है, वो कि फटाफट वो सारा ये अब ऐसे ना करो कि शाम तक इंतजार
बिल्कुल ऐसे।
शाम को तो नहीं, वो
करना, शाम तक इंतजार तो नहीं होता,
नहीं,
मे, मेरी अपनी
Eid की
एग्जैक्टली
रूटीन होती है।
नमाज के बाद घर आते ही भाइयों के साथ बैठ के पेरेंट के साथ तस्वीरें खींचना सिलसिला ना स्टार्ट हो जाता है एक।
मैंने सिलसिला शुरू हो जाता है, सिलसिला शुरू हो। अच्छा वैसे क्या वैसे सारा, क्योंकि सब डिशेस जो हैं वो सबसे ज़्यादा जो है ना बड़ी तैयारी करते हैं
बिल्कुल।
हम्म
कि सारे इस Eid पे ना खाने पकाने का और साथ खाने खाने का भी ज़्यादा वो मुकाबला होता है, तो वो डॉक्टर्स भी लोग कहते हैं कि नहीं यार इतना गोश्त नहीं खाना खुदा रहा <laughs> ये तो तो कैसी रही, तुमने क्या क्या पकवाया खास?
हम्म। हाँ, बिल्कुल। अच्छा, इसमें हमारा ये है कि हमारे घर का एक लाइक काफ़ी पहले से एक रिचुअल है, ट्रेंड है कि अ, बड़ी Eid पे फर्स्ट डे पे ना दिन के वक्त कलेजी बननी है। <laughs> वो जैसे वो ना कलेजी।
हाँ ये वैसे नॉर्मल जो एक रूटीन है कि सारा। आज तुम्हारी तरफ क्या, तुम तुम तो इधर थे इस दफ़ा, आप और बहन आपकी घर अपने मतलब वालिदैन के साथ, तो क्या फिर खसूसी एहतमाम क्या हो रहा है तुम्हारे लिए सारा?
हमारे घर भी सेम। बिल्कुल। हम खुसूसी एहतमाम यही हो रहा है जैसे आम मामूल के हिसाब से होती थी हमारे पिछले सालों में Eid, तो उसी तरह इस दफ़ा भी हुई है कि ये हमारे यहाँ भी यही है जैसे हाशिम ने बताया सेम ट्रेंड है कि कुर्बानी से पहले हमारे घर सारे रिश्तेदार आते हैं, ताया अबू यहीं होते हैं, हमारे चाचू भी आ जाते हैं, खाला भी, तो वो फिर सारे जब मिल के होते हैं तो हम लोग पहले हमारी कुर्बानी होते ही फिर जो जानवर होता है कुर्बानी का उसके कलेजी जो है वो सारों में फ़ौरन पक जाती है और फ़ौरन से फिर सारे बैठ के मिल के खाते हैं। तो वो एक बड़ा अच्छा इवेंट होता है कि सारे मिल के बैठ के इकट्ठे गैदरिंग करते हैं।
तो यहाँ मतलब अब मज़ा आ रहा है घर वालों के साथ Eid मनाते हुए जो है ना, खुशियाँ।
अल्हम्दुलिल्लाह बहुत मज़ा आ रहा है।
ये तो तुम लगता है बाहर वाले आदि हो गए नहीं तो Eid पे नॉर्मली देखो सारे तुम्हें शलवार कमीज में नजर आ रहे हैं और तुम अभी तक जो है ना वो लगता है अब ज़हनी तौर पर तुमने अपने आप को बाहर ही सोचा होगा कि अभी भी बाहर ही हो।
ये नहीं, बाहर ये है कि एक बंदा, मैंने आपको शो से पहले भी शायद यही बात हो रही थी कि ट्रेंड एक जहाँ पे आप रह रहे होते हैं ना तो आप उसके कल्चर को फॉलो करते रहते हैं, तो बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसी है कि थोड़ा बहुत हो, होता रहा है।
तो बाहर से कितने दोस्तों ने विश किया कि जो है उसको आपको जो है Eid की खुशियाँ मुबारक हों?
बाहर से तो मेरे दोस्त, उनकी जो Eid कल थी तो वो एक दिन पहले से मुझे विश कर रहे थे, तो मैं भी उनको एक दिन पहले से विश कर रहा था क्योंकि उनकी Eid पहले थी, तो
और अच्छा हो गया, मतलब उनके सारे उनको उनको खुश कर लिया सब कुछ।
उनको भी खुश कर दिया अल्हम्दुलिल्लाह।
चले चले, बहुत शुक्रिया अंश, आपने आपसे गुफ्तगू की, बहुत मज़ा आया और मज़े से Eid मनाएं और आप बहुत खुशियाँ मनाएं। बहुत शुक्रिया आप हमारे शो में शरीक हुए। Welcome back, welcome back. Eid के जो रंग हैं वो जारी हैं और Eid पे जो झिलमिलाते सितारे हैं वो यहाँ मौजूद हैं। और अभी हमने जो जहांगीर से गाना सुना, कमाल क्या खूब गाया, और सराइकी सिंगिंग जो है वो उसने बहुत कम वक्त में जो है ना अपना मकाम बना लिया है। और ब्रेक के बाद हमारे साथ एक नया सितारा मौजूद हैं और ब्लॉगर हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, फातिमा हमारे साथ मौजूद हैं। Welcome to the show Fatima.
Thank you.
कैसी गुजरी है Eid, तुम्हें Eid मुबारक। और तुम्हारी Eid की तैयारियां जो हैं वो लग रहा है कि ओके के सालों से ना कि तैयारी नज़र आ रही है फातिमा की।
पहले तो सबको, आप सबको Eid मुबारक और जितने भी लोग देख रहे हैं उन सबको भी बहुत बहुत Eid मुबारक। अल्लाह करे कि आगे आने वाली सारी ईदें इस तरह की ना हो, बहुत अच्छे से सब अपने प्यारों से मिल सकें।
वैसे ये तो आमीन सुमा आमीन इस पे। वैसे जब आ, आ, आप आए स्टूडियो में तो आपने वो बाकायदा तौर पे पूरे एस ओ पीज फॉलो किए हुए थे, वो ग्लव्स और ये वो, तो ये Eid वाले दिन भी ये सिलसिला जारी है?
जी बिल्कुल। अ, कुछ हद तक होना भी चाहिए।
अच्छा, कुछ अब मत
वैसे तो गैदरिंग्स वगैरह का आजकल थोड़ा मतलब लाइक कम ही हो गया फैमिलीज़ में इवन, because Eid वगैरह पे गैदरिंग्स का भी होना you know risky काम ही है। तो जितना बंदा एस ओ पीज़ को फॉलो करे उतना ही उनके लिए अच्छा है।
बताओ, गोश्त पका के आ रही हो, खा के आ रही हो, तकसीम करके आ रही हो?
कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, सारी जिम्मेदारी मामा की है।
अच्छा, सारी जिम्मेदारी मामा की।
Yes, she is in cooking every time.
अच्छा, तो क्या क्या फरमाइश क्या की Eid पे, क्या तुमने बनवाया अपने लिए, सबके लिए, या मामा ने क्या बना दिया सब लोगों के लिए? क्या वैसे नॉर्मली सबने कहा कि जी कलेजी बनती है और नॉर्मली हर घरों
बिल्कुल एग्जैक्टली हाशिर वाली बात के स्टार्ट तो you know कलेजी से ही होता है, उसके बाद लंच <laughs> वो ये ये कॉमन चीज़ है।
मतलब we are not the only one, <laughs> ये आज मुझे पता चला है। ये तो मतलब हर पाकिस्तान के घर
जी बिल्कुल।
ये तो सारी मतलब सारी ब्लॉगर फैमिली जो है वो वो
इससे भी इन्फ्लुएंस होंगे लोग।
मैं नहीं खाती, मैं नहीं खाती।
<laughs> ये भी that's the influencing.
मामा पापा उनको, पापा को स्पेशली उनको बहुत शौक है, मैं नहीं खाती।
तो क्या पसंद है आपको, क्या पसंद है?
बिरयानी।
<laughs> सही है, इसी पर ये नहीं कहा कि इस पे कोई मतलब मैं कोई बर्गर खा लूंगी या
ऑपोजिट।
Burger pizza.
कोई सैंडविच बना लूंगी ये वो। आजकल वैसे
नहीं नहीं, गोश्त तो खाती हूँ, खा लेती हूँ Eid का स्पेशली। खाना भी चाहिए, आफ्टर ऑल साल बाद कुर्बानी आती है तो आपको you know exactly.
है ना, बिल्कुल बिल्कुल तकसीम नहीं करना चाहिए, फ्रिज में रखना चाहिए।
<laughs> नहीं नहीं, फ्रिज में तो बिल्कुल भी नहीं जाता।
सही। तो मतलब सारा आसपास सब खैरियत है, सब तरह से जो है ना वो Eid की जिस तरह से भी है, बहरहाल खुशियाँ तो हम सारी मना रहे हैं Eid की,
जी जी
बिल्कुल खुशी
कि
बिल्कुल।
है, खुशी का त्योहार।
अल्लाह करे जो असल रंग है वो लौट आए बुनियादी तौर पे।
जी।
तो क्या तुम्हारी ब्लॉगिंग में क्या स्पेसिफिक किन चीज़ों पे फोकस करती हो, कौन से फेवरेट टॉपिक्स हैं?
Makeup, this is favourite thing.
अच्छा, मेकअप जो है,
इसके अलावा uh, कोई स्पेसिफिक नहीं है, like I can talk about food, I can talk about on motivation या I can talk about makeup. तो लाइक कोई स्पेसिफिक चीज़ नहीं है कि कोई एक टारगेट हो, तो लाइक कुछ भी मिल जाए I can do it.
नहीं वो तुम्हारी तैयारी से लग रहा है कि मेकअप वाकई फेवरेट जो है ना वो वो होगा, लेकिन अच्छी बात है, मतलब आपको किस तरीके से जो है ना, और बेसिकली आप लोग ब्लॉगर्स हो और इनको कि किसी को भी ना अपने आप को कैसे रिप्रेजेंट करना है कि आप एक प्रोडक्ट हैं, आप उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, बुनियादी तौर पे यही बात है।
हम्म
लेकिन अब जो है ना हम थोड़े से इनफॉर्मल सेशन की तरफ जा रहे हैं कि जनाब अल्लाह फॉर्मल सेशन से निकल रहे हैं, और अभी जो है ये एक हमारा सेगमेंट है कि पर्ची, आपको पता है जहाँ पर्ची चल जाए तो फिर वहाँ कुछ और नहीं चलता।
हम्म हम्म
तो आज हम चलाने लगे हैं अभी पर्ची, और पर्ची भी स्किप कोई नहीं करेगा, जो पर्ची निकलेगी तो वो हम आशिर से शुरू करते हैं। आशिर, आपको जो है इस सिलसिले में ज़रा आप आप जो है इसमें देखें, ये वो आजकल वैसे वो बड़ा आ रहा है, वो कहता है यार वो मेरी ना टिकटॉक पे ना बड़ी मज़े की टिकटॉक बनी है, वो कहता है यार देखो कमेटी निकाल रहे हो तो मेरी पर्ची निकाल देना।
हम्म।
उन्होंने कहा अच्छा तुम क्या दोगे? वो कहता है जो आप कहेंगे ना आपकी आपको ये पार्टी दूंगा। तो वो जब निकालता है ना सारों के सामने रखता है तो पर्चियों को ना उंगली लगाता है, तो वो पर्ची निकालता है, उसका नाम निकलाता है, खुश हो। वो कहता है शेख साहब आपने, वो कहते हैं तुम्हारे वाली पर्ची मैंने दो घंटे से फ्रिज में रखी थी, ठंडी थी,
अच्छा, इस तरह से निशानी लगाई तो ये मेरे वाले पे तो नहीं लगी हुई?
निशानी लगे। तो हमें पता है कि नहीं उठाओ जो भी है, देखो जी, चलो बस ठीक है उठा लीजिए, खोलें जी।
अच्छा, मैं खुद। चलो जी, यही थी। आ, कोई ऐसी बात जिस पर आपको बहुत गुस्सा आता है?
हाँ, और ये तो जो है ना कि <laughs> नहीं जिस पे जिस पे हाँ जिस पे कंट्रोल नहीं होता, मतलब जिस पे रहा रहा नहीं जाता उसमें भी, भी बस ये क्या हो गया,
अच्छा, बहुत सारी बातें। अब let me प्रायोरिटाइज. अच्छा, मैं मोस्टली
मतलब कैसे आता है वो भी हमने देखना है। ये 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 बात नहीं है।
अच्छा, गुस्सा गुस्सा आता है, डेफिनेटली आ, आ जाता है।
हाँ अभी गुस्से
और एक एक मेरे में एक चीज़, एक आदत है जो कि मुझे पसंद भी नहीं है कि परफेक्शन, कि काम जो है ना परफेक्ट होना चाहिए। ये बड़ा बुरे
मैंने अभी आशिर सवाल जो आपका सिलसिला शुरू कर देना, सारी परफेक्शन जो है ना वो तुमसे पूछ लेनी है कि ये तो ये तो देखो जो तुम्हारे टीम मेट्स हैं ना तो उनसे पूछना चाहिए कि इसको गुस्सा कैसे आता है।
नहीं, बस हाँ, चलें देखें, बताएं कभी कभी
नहीं ये तो ये तो तुम करके दिखाओ ना फिर पता चले कि गुस्सा।
गुस्सा इनके सामने कभी भी I think so नहीं आया। नहीं भाई, बाहर नहीं आता, घर में आ, आ जाता है, अपने अपने भी चलता है।
अच्छा है ना, जोर अपनों पे ही चलता है।
तो बस आ, गुस्सा आ जाता है, लेकिन अब कोशिश है कि कम से कम आए। और ज़्यादातर इसी चीज़ पे आता है कि जब कोई चीज़ मैं जिस तरह से चाह रहा हूँ नहीं हो पा रही, तो उस पर अपने आप ही भी गुस्सा निकलता है।
ये तो यार अल्लाह की कसम, ये तो हर बंदे को इसके ऊपर जो वो चाह रहा है अगर वो नहीं हो रहा तो ऑब्वियसली उस पर, लेकिन किस बात पे ज्यादा गुस्सा आता है वो बताओ।
हम्म। आ, सबसे ज़्यादा गुस्सा
भाई छोटा है <laughs> फिर अच्छा अच्छा तो बस फिर ठीक, चलो ठीक है मैं तुम्हारा सही
रिसेंटली नहीं, <laughs> बड़ा भाई है, गुस्सा कर नहीं सकता। सबसे छोटा हूँ तो किसी पे कर ही नहीं सकता, गुस्सा निकाल ही नहीं सकता। तो अब रिसेंटली मुझे मतलब इस तरह कोई बस आ ही जाता है, जलन आ ही जाता है।
आ ही जाता है। चलो ये आप थोड़ी बारी है, ज़रा नायाब को हेल्प करो, ये पकड़ाओ आके, ये तुम जरा ठंडी वाली पर्ची नहीं उठानी तुमने।
चलें।
<laughs> चलो जी देखें जी, हाँ शक्ल बन गई है, दिखाओ जरा बताओ। हाँ
अपने पसंदीदा गुलकार का गाना सुनाएं।
ओहो,
अभी सोने का ढोला हमने सुना है, जहांगीर से साथ बैठे को तुम, और अब हमने सुनना भी सराइकी है, तुम ये सोचो कि उसमें सारा।
ये क्यों क्यों कर सकते हैं फॉरवर्ड कर।
हाँ
ये तो फिर मेरा ख्याल है उनको ही
नहीं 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 अब तो अब तो अब तो सुनाना पड़ेगा। कौन सा वैसे फेवरेट सिंगर कौन सा है? अभी जहांगीर के अलावा किसी का नाम लिया ना तो जहांगीर की रेंज में बैठी हो तो मैं बता बता देता हूँ।
नहीं, माशाल्लाह जो सराइकी सिंगर्स हैं वो तो Multan को तो बहुत ऑन करते हैं, और लेकिन अब जैसे यूथ है, आपको पता है कि यूथ का तो बस यही है कि इधर उधर के गाने। और
हाँ, कौन कौन से?
यूथ बहुत तेज़ी से जा रही है सराइकी की तरफ।
आ, जी आ, कोई एक स्पेसिफिक सिंगर नहीं है,
हाँ, कौन कौन सा वैसे, कौन सा तुम क्या नहीं, फिर भी जो मतलब सिंगर क्या जिसका तुम ज्यादा जो गाना जो ज्यादा सुनती हो बस वो बता दो कि।
पंजाबी सॉन्ग्स ज़्यादा सुनती हूँ मैं वैसे। <laughs>
चलो जी, बहरहाल फैसला हो गया। वो कौन सा जो किने किने जाना बिलो दे गल गुनगुना के सुना दो जरा, थोड़ा पता चले।
हम्म।
ये ना गाना लाइन लग जाएगी वो वाकई वाली।
नहीं, अब मुझे कोई गाना गा के सुनाना पड़ेगा।
आ, कोई सुना दो, गुनगुना दो कोई भी जो तुम पंजाबी तुम सुनती हो तो। हाँ कुछ भी, कम ऑन, ये क्या यार हाशिर थोड़ा तुम करो ना उसको, तुम थोड़ा एक लाइन, हाँ सिंगल लाइन।
हाँ, कुछ भी एक लाइन, वन एक लाइन, बस एक लाइन,
कुछ भी टिकटॉक की इतनी वीडियोस होती हैं, एनीथिंग।
हाँ देखा, ये ये फातिमा की तरफ से भी तुम्हें थोड़ा सा फौरन फौरन अपने इमदाद को पहुंचेंगे।
टिकटॉक का
हेलो रेडी गो, तो चलो ओके शुरू करो तुम अब।
कुछ एक लाइन, बस एक वन लाइन।
हाँ
कोई गाना तो
बस वो जहांगीर करो जी, हेल्प करो जहांगीर को, साथ गा दो,
ये जाना किन्ने किन्ने जाना बिलो।
चलो सर, कोई से एक सॉन्ग।
साथ गा लो,
वो शुरू करें गाएं।
चलो।
अभी क्योंकि रिसेंट मैंने एक गाना सुना है तो मैं वही सुना देती हूँ।
हाँ
ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਮੇਰੀ ਅਦਾ या कोई गलती तैनू कुछ याद होवेगा, तेरे मेरे बिना तैनू प्यार नहीं करना पावे कोई मेरे बाद होवेगा। ਵੇ ਤੂੰ ਕਿੰਨੇ ਆਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੀ ਗਾਲੀ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਰਤਾ, ਵੇ ਤੂੰ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਹਾਲ ਪੁੱਛਿਆ ਤੇ ਫੇਰ ਉਹੀ ਹਾਲ ਕਰਤਾ।
ये जहांगीर, ये तुम्हारा करियर खत्म होता हुआ नजर आ रहा है मुझे।
That was
ये तुम स्विच करो भाई, वो तो कमाल है।
Come on.
अच्छी भली अभी हम वैसे मिस कर रहे हैं, हम अंश को, हमें गाना हमें वैसे अंश से भी सुनना चाहिए था, लेकिन अंश को हम जाने नहीं देंगे, अंश हम गाना जरूर सुनेंगे।
हम्म। हाँ, आंसर बिल्कुल। हाँ, आंसर तो हमने सुना।
तो अभी जरा ये जहांगीर की तरफ जरा घुमाए नजर अभी।
अच्छा मेरी बारी भी है ये।
हाँ जी, बिल्कुल।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
हाँ जी, हाँ Eid का दिन है ये, ये सामने रख लो ना, यही रख लो ताकि अभी फातिमा की बारी भी है तो अभी फातिमा से भी पूछेंगे।
Eid का दिन है।
फातिमा तुम जो आयतुल कुर्सी दुआ याद है तुम पढ़नी तुम पढ़नी शुरू कर दो।
ओके, याद पढ़ लो, कुछ मेकअप रिलेटेड आ जाए।
हाँ
I wish.
अम्मी अब्बू अब्बू से किस बात पर डांट पड़ी बचपन में?
आ ले, ये तो क्या जहांगीर इतनी बात है
ये तो आसान सी बात है, जब भी आवारा गर्दी की तो डांट ही पड़ी।
और वो अभी तक पढ़ रही है।
पड़ रही है।
अच्छा वैसे कहते नहीं यार कितने काम में पै गया, तो वो
बहुत कहते हैं, मैंने बहुत फेस किया है। मुझे इस इस फील्ड के अंदर सपोर्ट नहीं थी, किसी की भी सपोर्ट नहीं थी। ये बस मैं इन हुआ फिर आउट हुआ, इन हुआ फिर आउट हुआ, इन हुआ फिर आउट हुआ। टू थाउजेंड थ्री से फोर से जी बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा मेहनत की, सीरियसली है, बिल्कुल बिल्कुल।
मतलब सही मेहनत की, मतलब ज़िंदगी को जो है वो सीरियस लिया, तो आज ये अल्लाह पाक अब जो है वो कामयाबी, तुम्हारे लिए ढेर सारी दुआएं, अल्लाह पाक तुम्हें बहुत कामयाबियाँ दे जहांगीर।
Thank you.
और होता भी यही है कि ज़िंदगी में ups and downs ups and downs जो है ना, ये सिलसिला जो है वो चलता रहता है।
बिल्कुल बिल्कुल
ये बेसिकली तुम्हारे आसपास जो ये मोटिवेशनल इन्फ्लुएंसर ब्लॉगर्स बैठे हुए हैं, ज़िंदगी का यही सबक सबसे ज़्यादा अहम होता है कि आपने कहीं जो है ना वो नीचे नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी फातिमा, हरी अप, बस ये उठाओ और देखो कि क्या निकलता है तुम्हारी किस्मत में। हाँ हाँ
अपने साथ बैठे हुए लोगों को ईदी दें।
कहते you are lucky Jahangir, ये सिलसिला जो है ना ऐसे चलता है, अगर मुझ तक पहुंचे तो फिर जो है ना वो हाँ सारे लोगों को तो, तो खोलो
ये तो लोग, उन्होंने लोगों का एक लोग नहीं कहा, सारे आएंगे, सारे
लेकिन सबसे करीब मैं बैठा, पहले मुझे मिलेगी।
पर्स अपना। अच्छा है, ओके ठीक है जी, हो गई जी, ईदी मिल गई आपको, फातिमा दे के जाएगी ईदी
ओके डन हो गया,
जी जी डन हो गया,
जी। हम इसको कैमरे पे भी जो है वो रिकॉर्ड करेंगे और ईदी आपकी जो है वो देवे जी।
ठीक।
डन हो गया, चल
ये बिल्कुल इसी तरीके से जो खुशियों का, जो रंगों का सिलसिला है वो जारी रहेगा। अभी ले रहे हैं एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक से वापस आने के बाद हम जो है ईदी दिलवाएंगे फातिमा से सबको। अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। Welcome back. और जो यहाँ आपको पता है आज जो इन्फ्लुएंसर हैं और ब्लॉगर्स हैं अभी शो पे जो है ना सारी उनकी मर्ज़ी चल रही है, और उन्होंने फिर इन्फ्लुएंस कर लिया है कि जो है ना डिमांड ऑन डिमांड जो है ना कि अंश का गाना सुनना है तो अंश is back, और अंश हमारे साथ मौजूद है। Welcome back अंश के तुम्हारे टीममेट्स हैं वो तुम्हें बहुत ज़्यादा मिस कर रहे थे, उन्होंने कहा कि जी कि अंश should be back ना, तो आप क्या गाना सुनवा रहे हो अंश?
Thank you so much. Exactly. तो मेरे ख्याल से अब अगस्त स्टार्ट हो गया है, तो क्यों ना फोर्टीन अगस्त के हवाले से ही गाना गा लें।
क्या बात है, तो फिर तो सुनाओ, ये तो, तो सारा ज़बरदस्त
<laughs> तो मैं कहता हूँ कि
बल्कि सब साथ।
है, करोड़ों रहमतें हों ओ तो बहुत ज़बरदस्त।
हम्म,
और ये तो हमारा अब जो यूथ के मतलब आप ना एक, एक जुड़ जाते हैं किसी चीज़ से ना,
उनका तो कोई मैच ही नहीं है। बिल्कुल
बिल्कुल।
एग्जैक्टली।
और ये दिल दिल पाकिस्तान जो जब भी कहीं भी छोटे बच्चे भी, और जब सब्ज़ लाली परचम हाथ में होता है तो
तो हमारे आंखों के सामने जुनैद जमशेद आता है।
आ जाता है और सारा सारा सिलसिला जो है ना जनाब।
बिल्कुल ऐसे।
तो अब जो कुछ ईदी वीदी कुछ पर्स आ गया, कुछ थोड़ा अगर सिलसिला फातिमा हम बोले नहीं है इस बात को, ठीक है ना।
अभी
अब तो अंश का भी इजाफा हो गया हमारे पास, अब देख लो, अब तुम अब देख लो ये जो है ना कुछ अब कुछ कुछ जो है ना वो पर्स में से।
जी जी बिल्कुल। मैं एक्चुअली
अच्छा ओके तैयार हो जाए, ओके ये
मैं ज़्यादा कैश रखती नहीं हूँ, मेरे पास कार्ड ही होता है मेरे पास।
अच्छा चलो ठीक है। अच्छा अभी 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 इस पे जो है ना वो कर लेते हैं, इस पे कैश की जो है ना देखें यहाँ हमारे साथ बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं, एंटरप्रेन्योर भी जो है वो मौजूद हैं। और आशिद कैश की और पैसों की Eid वाले दिन को देखो कोई बात, वो खुद कैसे सफेद सलवार कमीज पहनते तो जैसे भी बिल्कुल ही।
Moreover, he is a chartered accountant.
तो आशिद कैसे जा रहा तुम्हारा बिजनेस?
बस अभी अभी अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त, अल्लाह का शुक्र, बहुत अच्छा जा रहा है।
सारे जितने भी लोग हैं ना तुमने सबको ऑनलाइन शॉपिंग पे लगाया हुआ कि सबने ऑनलाइन शॉपिंग करनी है ताकि तुम्हारे पास जो है ना पैसे तुम्हारे पास ही आते रहें किसी न किसी जरिए से।
ऑनलाइन शॉपिंग करना <laughs> बिल्कुल ऐसे, और बड़ा रिस्पांस भी काफ़ी ज़्यादा हो गया लास्ट में।
अच्छा आप लोगों के कैसे, तो मीटअप ही आज हो गया ना, आज हमारे पास आप सब लोग इकट्ठे हो गए सारे ब्लॉगर्स, तो वैसे जब एक जनरल मीटअप होता है आप लोगों का तो क्या डिस्कशंस होती है और क्या स्टाइल्स चल रहे होते हैं और क्या मतलब एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करने के लिए और इम्प्रेस करने के लिए, इंस्पायर करने के लिए क्या क्या तरीके होते हैं वैसे नॉर्मल टैक्टिक्स क्या हैं? नहीं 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 क्या कमाल है, वो फातिमा से शुरू करेंगे।
हमारे तो मीट <laughs> चलो चलो
<laughs> ये देखिए तुम बोलो तो उसके बाद भी किसी ने बात नहीं करनी।
हाँ that's it.
Meetups पे मतलब ओवर हेल्दी डिस्कशंस होती हैं ज़्यादातर,
कितनी को हेल्दी फातिमा।
रिलेटेड टू कोई इवेंट आने वाला है उससे रिलेटेड डिस्कशन हो जाएंगी। जैसे हमारे साथ सिंगर्स मौजूद हैं, इनकी सिंगिंग हमें सुनने का मौका मिल जाता है। और इसके अलावा
तो तुम बताओ अंश के क्या जब ये जो मीटअप्स रहती हैं तो क्या इसमें होता है कि सारा दो साल हो गए तुम्हें आशिर से मिले हुए और सारा, तो कितनी मीटअप्स हुई
मैंने तो मैंने तो यही एक चीज़ ऑब्जर्व भी किया है, नोटिस भी किया है कि मीटअप तो ये होता है बेसिकली कि जो सारे ब्लॉगर्स वगैरह आए हुए होते हैं तो वो हर बंदा ये इसी कोशिश में होता है कि मेरा कंटेंट जो है वो सबसे अच्छा हो।
है ना? वहाँ भी अपनी दुकान खुली होती है।
तो हर बंदा <laughs> अपने कंटेंट को अच्छे से अच्छा प्रेजेंट करने के लिए बैठा होता है, कोशिश कर रहा होता है।
यही मेरा ख्याल है ज़िंदगी का लेसन भी यही होना चाहिए कि अपने आप को कितने बेहतर तरीके से जो है ना रिप्रेजेंट करना है सबके सामने, कि बेहतर तरबियत के साथ।
ज़िंदगी का लेसन भी मेरे ख्याल से यही होना चाहिए।
और नायाब तुम्हारे क्या तरीक़ेकार होता है ऐसी तैयारी श्यारी करके ज़रा लिपस्टिक लगा के और हाई हील्स और
<laughs> नहीं, अब यहाँ ऐसे ही होता है बिल्कुल कि आप लोग जब चार लोगों से, नए लोगों से मिलते हो तो आपको कुछ सीखने का मौका मिलता है। अब वहाँ पे ब्लॉगर्स होते हैं तो कोई एक ऐसा है जिसका ज़्यादा इन्फ्लुएंस है तो वो कोई बात कर रहे होते हैं या वो किस तरह बात कर रहे हैं, वो किस तरह कंटेंट बना रहे हैं। और इसी तरह लोगों से आप मिलते हैं। अब जैसे अंश से भी पहली दफ़ा वहीं पर ही ऐसे मीटअप पर ही मुलाकात हुई थी तो पता चला कि इतना टैलेंटेड है ये, माशाल्लाह।
कितना कितना
तो मतलब इतना टैलेंटेड है ये, इतना इतना अच्छा गाना गाता है ये। और इसी तरह होता है कि जो लोग अपनी फ़ोटोग्राफी, जैसे अगर हमारे ज़्यादातर मीटअप्स इस तरह होते हैं ना कि कोई ब्रांड की ओपनिंग है तो वहाँ पे जा रहे हैं तो वहाँ कंटेंट बना के उनका उनको कैसे प्रमोट करना है, तो ज़्यादातर ये होता है अगर किसी मीटअप्स पे।
हम्म ठीक है। अच्छा वैसे आप बताओ जेके जेके ये कि किस तरीके से रहता है सारा, जब आप सिंगर्स के मीटअप्स होते हैं, कैसे मिलते हैं, तो क्या एक दूसरे की तारीफ करते हैं या वहाँ भी ऐसे ही देखते रहते?
नहीं, अप्रिशिएट भी करते हैं, तारीफ़ भी करते हैं, इसमें तो यानी कि कोई ऐसी बात नहीं है।
अच्छा, कभी किसी सीनियर की तरफ से तुम्हारा गाना सुन के कोई कॉल खुद से आई हो और तवक्को ना हो कि यार इस बंदे ने भी कॉल की कि यार बहुत अच्छा गाया, जारी रखो, कोई मोटिवेशन मिलती है?
बिल्कुल, <clears throat> बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मोटिवेशन मिलती है। इसमें जो हमारे सीनियर्स हैं अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन उनमें एक चीज़ है कि वो जो रियल चीज़ है ना उसको करते हैं।
हम्म
ये मैं इस चीज़ को एग्री करता हूँ।
हमेशा रियल काम को जो है ना वो अप्रिसिएशन मिलती है, अप्रिसिएशन मिलती है।
बिल्कुल करते हैं, करते हैं।
अच्छा
वो इसलिए कर इसलिए भी कर रहे होते हैं क्योंकि वो उनकी मजबूरी भी होती है।
अच्छा, तो कैसे मजबूरी किस चीज़ को, कि रियल काम को कि
बिल्कुल बिल्कुल कि भाई एक न्यू टैलेंट है, अगर नई चीज़ है वो इतनी स्पीडली जो है वो रैपिडली जो है वो एक्सपेंड हो रही है और आवाम में पॉपुलर हो रही है और उसको सुना जा रहा है या उसको अप्रिशिएट किया जा रहा है।
यार अभी देखो वो भोलिया वतना ते वल्लोहा, आप देखें कहाँ से जनाब वाला के टचेस the millions heart ना कि जनाब वाला उसने ऐसे वो करोड़ों दिलों को छू गया वो गाना जो है ना वो जनाब वाला, वो जिधर भी आप जाएं और उसको पूरी दुनिया में उसको जो है ना उसको फॉलो किया गया।
बिल्कुल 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 ऐसे एग्जैक्टली एग्जैक्टली बिल्कुल बिल्कुल अप्रिशिएट बिल्कुल
और लाइकवाइज अभी वो केड़ा मजबूर है, वो सुने ही अभी तुमसे कि वो केड़ा मजबूर है, वो भी गाना जो है तुम्हारा सारा, तो सारी मतलब क्या उसमें वैसे सराइकी कलाम कैसे चुनते हो?
हम्म।
बिल्कुल है। कलाम जो अट्रैक्ट कर रहा हो बहुत ज़्यादा। मैं सराइकी की तरफ आया ही अट्रैक्शन देख कर था, और बिल्कुल कलाम के अट्रैक्शन देख कर और दिलों को छू जाता है और तेज़ी से स्पीडीली जो है ना वो एक ग्रूम हो रहा है, वर्ल्ड वाइड ग्रूम हो रहा है।
कलाम के अट्रैक्शन
आप इस मैं आपको बता नहीं सकता कि हमारे फॉरेन के अंदर, यू के और यूरोप के अंदर, अमेरिका के अंदर कितना ज़्यादा जो है ना सराइकी को सुना जाता है, बहुत ज़्यादा सुना जाता है।
कंटेंट जो है वो सुना जा रहा है। एग्जैक्टली।
और फोक सिंगर की जो है बहुत ज़्यादा जो है वो डिमांड है, बहुत ज़्यादा, यानी कि उसको कॉल आ रही है, कॉल्स हैं।
अब वो देखिए ना, वो चिचड़े पधर ते बह के दिल उठवई हम ते वतना ते वल्लुहा, कलाम भी आसान हो गया, मतलब वो उससे जो है वो चीज़ों को जो है वो उससे जो है वो आसानी है।
आसान, बिल्कुल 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 ऐसे।
अच्छा आशिर, तुम क्या तैयारी करके जाते हो मीटअप्स पे? क्या प्लान क्या होता है, जहन में क्या होता है, अभी क्या आज कैसे इन्फ्लुएंस करना है?
मेरा तो बेसिकली होता है कि लाइक सब ब्लॉगर्स को मैंने मैं ब्रांड और ब्लॉगर्स के दरमियान एक ब्रिज होता हूँ, तो मेरा तो मीटअप पे ये होता है कि एक call, second call, third call, सारे पहुँच गए हैं, कोई नहीं।
ये अरेंज करके जाता।
अभी भी यही चल रहा था, आ, थोड़ा सा लेट पहुँचो, टाइम पे पहुँचो।
अच्छा, मतलब ये ब्रिजिंग वाला काम है तुम्हारा ये। अच्छा, वैसे आज जो है ये बारबेक्यू पार्टी किस किसकी तरफ से अनाउंस है?
हाँ
आंस की तरफ से अनाउंस है, आशिर की तरफ से अनाउंस है ना?
आंसर, हाँ हमारे ऑफिस में।
यार ये फातिमा ने तो हाथ खड़े कर दिया, जी चावल खाने हैं तो बिरयानी खाने तो बात करो, नहीं तो अदरवाइज जो है ना सारे जो है वो आप।
नहीं, हमारे मेरे ऑफिस में बल्कि प्लान है, अंश है और एक और ब्लॉगर्स हैं, तो सबका इकट्ठे जो है एक बारबेक्यू पार्टी।
हाशिर के ऑफिस में ही होता है सारा
<laughs> हम अक्सर वहाँ पे मीटअप्स भी।
अच्छा, ओके ओके, तो मतलब मैं मैं तैयारी मेरी कमर कस लूं।
तो वहीं पे
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आपसे
<laughs> नो डाउट कस लें आप आराम से, कोई इशू ही नहीं।
सही है, ये तो मतलब ज़बरदस्त तरीका। अच्छा अच्छा, वैसे ये जो है, खैर जब हम उससे आते हैं रमज़ान शरीफ में रोज़े रखते हैं, तो जैसे ही हम स्विच करते हैं ना, हम जंप इन करते हैं कि हम कहते हैं यार कि कुछ जो है ना वो हो, नमकीन हो और कुछ ऐसा साल्टिश बना।
वहाँ पे अंश के सिंगिंग सेशन।
और जैसे अब ये आती है बड़ी Eid आती है और जब पता होता है कि जनाब लोग तमाम साल्टिश Eid में, तो हर एक की ख्वाहिश होती है अच्छा कि यार कि मीठे में जंप इन करें, क्या मीठा क्या बना है। तो वैसे मिठाई मौजूद है, किसी ने चखी नहीं है। <laughs> तो मैं तो वैसे मीठे में क्या अमूमन क्या पसंद है, क्या आइसक्रीम के अलावा, क्योंकि और चॉकलेट का नाम ही ना लेना वैसे वो भी उसमें, उसके अलावा वैसे क्या पसंद है?
Not a मीठा लवर बिल्कुल भी।
पक्की बात है।
बिल्कुल भी मीठा लवर।
और ना यार,
कस्टर्ड।
अच्छा, और फातिमा
मीठा लवर तो ऐसा नहीं हूँ, टेस्ट की हद तक मतलब खा लेती हूँ, जैसे कस्टर्ड वगैरह या
बस है ना, सारे कितने कैलोरी कितने कैलोरी कॉन्शियस है सारे आज तुम तो बता
देखिए,
नहीं नहीं,
दो यार।
मैं तो खीर पसंद करता
not a calorie conscious.
अब ये बात ना, ये चीज़ ये चीज़ ये चीज़
होता हूँ। <laughs> उसके अलावा अगर बेकरी आइटम में तो ब्राउनीज वगैरह होती हैं तो वो।
बहुत शुक्रिया। ब्लॉगर्स, इन्फ्लुएंसर, यूथ के रिप्रेजेंट करते हैं आप लोग, और अल्लाह पाक आपको भी इस्तिकामत दे, हिम्मत दे कि आप भी किरदार अपना इस तरह रखें कि यूथ आपसे इन्फ्लुएंस हो। और
पॉजिटिव इन्फ्लुएंस।
आमीन।
बिल्कुल बहुत शुक्रिया आप लोगों का, आज आपकी वजह से जो Eid के रंग जो है वो जम गए। और अब हमारे साथ हैं जे के जहांगीर खान, और जहांगीर ऐसा गाना सुना देना कि लग पता जाए कि बस और बस ज़बरदस्त। वैसे माशाल्लाह तुमने भी बड़ी जगह बनाई है अपनी, और अल्लाह पाक तुम्हें भी तरक्की दे, और ज़बरदस्त किस्म का गाना सुना दो।